नमस्कार, मैं advocate naresh_kudal आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल vidhan ka gyan पर। दोस्तों, काफ़ी बार शादी दो ऐसे लोगों के बीच हो जाती है जो एक दूसरे के लिए नहीं बने होते। दोनों में ऐसी परिस्थिति तो नहीं होती कि तलाक का आधार मिल सके, लेकिन दोनों का वैचारिक, सामाजिक और बौद्धिक स्तर इतना अलग-अलग होता है कि उनका एक साथ रहकर शादी में बने रहना भी संभव नहीं हो पाता। तब बात आती है आपसी सहमति के आधार पर तलाक की। आज हम इसी बारे में बात करने वाले हैं कि आपसी सहमति से तलाक लेने के लिए क्या प्रक्रिया होगी और अगर पति या पत्नी में से कोई आपसी सहमति से तलाक की पिटीशन पेश करने के बाद तलाक से मना कर दे तो क्या होगा। इसलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। टॉपिक शुरू करें इसके पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए ताकि नए वीडियोज़ की जानकारी आपको मिल सके। दोस्तों, परस्पर सहमति से तलाक के बारे में प्रावधान हिंदू मैरिज एक्ट की सेक्शन तेरह बी में और special marriage act की सेक्शन 28 में दिए हुए हैं। यदि किन्हीं पति पत्नी की शादी हिंदू मैरिज एक्ट के अनुसार या special marriage act के अनुसार हुई है और उनका आपस में एक साथ पति पत्नी के रूप में रहना किसी भी प्रकार से संभव नहीं हो पा रहा, तो वे परिवार न्यायालय में आपसी सहमति के आधार पर तलाक लेने के लिए पिटीशन फाइल कर सकते हैं। आपसी सहमति से तलाक के लिए कुछ शर्तें भी होती हैं जिनका पालन करना आवश्यक है। इनमें से सबसे पहली तो ये है कि जिस समय तलाक की याचिका पेश की जाती है उस समय पति पत्नी का अलग-अलग रहना ज़रूरी है। एक साथ रहते हुए आपसी सहमति से तलाक की याचिका पेश नहीं की जा सकती है। इसके बाद दूसरी शर्त यह है कि दोनों को एक दूसरे से अलग रहते एक साल से ज़्यादा का टाइम हो गया हो। हालांकि अगर परिस्थितियां ऐसी है कि पति या पत्नी का साथ रहना संभव ही नहीं है और सामाजिक स्तर पर उनका अलगाव हो चुका है तो इस शर्त में कोई छूट भी कोर्ट दे सकता है। तीसरी ज़रूरी बात यह है कि पति पत्नी दोनों इस बात पर सहमत हो गए हों कि वो दोनों कोर्ट में आपसी सहमति के आधार पर तलाक ले लेंगे। दोनों की ये सहमति स्वतंत्र सहमति होनी चाहिए, यानी उन पर किसी प्रकार का दबाव आदि नहीं होना चाहिए। चौथी और सबसे ज़रूरी बात यह है कि इस टाइप की पिटीशन पति और पत्नी दोनों के द्वारा एक साथ कोर्ट में उपस्थित होकर फाइल की जाएगी। दोनों में से कोई एक अगर कोर्ट में उपस्थित नहीं होता तो आपसी सहमति से तलाक की पिटीशन फाइल नहीं की जा सकती। अब बात करते हैं कि पिटीशन कौन सी कोर्ट में पेश की जाएगी। तो इस प्रकार की पिटीशन को सुनने का अधिकार परिवार न्यायालय को होता है और अगर उस स्थान पर परिवार न्यायालय मौजूद नहीं है तो वहाँ के जिला न्यायालय में पिटीशन फाइल करनी होती है। कौन से स्थान के परिवार न्यायालय में पिटीशन पेश की जाए इसके बारे में तीन विकल्प मिलते हैं। सबसे पहला तो वो स्थान जहाँ पर शादी हुई थी, दूसरा वो स्थान जहाँ दोनों पति पत्नी अंतिम बार एक साथ रहे थे, या फिर वो स्थान जहाँ पति या पत्नी में से कोई पिटीशन फाइल करने के टाइम पे रह रहा है।
अब बात करते हैं कि पेटिशन के पेश होने पर प्रक्रिया क्या अपनाई जाएगी। दोस्तों, पारिवारिक मामलों में हर संभव प्रयास ये किया जाता है कि किसी भी प्रकार से परिवार बचा रहे और पति पत्नी में तलाक की स्थिति को टाला जा सके। इसलिए पेटिशन पेश होने पर सबसे पहले तो पति पत्नी की या तो परिवार न्यायालय के जज द्वारा या फिर वहाँ पर अपॉइंट किए हुए काउंसलर्स के द्वारा काउंसलिंग की जाती है और दोनों को समझाने की कोशिश की जाती है। अगर काउंसलिंग फेल हो जाए तो ही आगे प्रक्रिया अपनाई जाएगी। अगर पति पत्नी काउंसलिंग के बाद भी तलाक चाहते हैं तो कोर्ट छः महीने के बाद की कोई डेट फिक्स कर देता है। छः महीने की डेट इसलिए दी जाती है ताकि पति पत्नी तलाक के लिए पुनर्विचार कर सकें और यदि इस छः महीने के पीरियड में वो आपस में साथ रहने के लिए फिर से राजी हो जाएं तो वो पेटिशन को विड्रा भी कर सकते हैं। यदि छः महीने के बाद की डेट पर पति या पत्नी में से कोई कोर्ट को ये कहता है कि वो तलाक लेने के बारे में श्योर नहीं है और उसको सोचने के लिए थोड़ा और टाइम चाहिए, तो कोर्ट मामले में सुन, सुनवाई नहीं करता बल्कि आगे तारीख दे देता है। आपसी सहमति के आधार पर पेश की गई पेटिशन को 18 महीनों में सुनवाई करके डिसाइड किया जाना ज़रूरी होता है। इसलिए विचार करने के लिए तारीख पेटिशन पेश होने से 18 महीनों के लिए ही दी जा सकती है, उसके बाद की तारीख नहीं मिलती। अगर इस दौरान पति पत्नी में से कोई भी ये सोच ले कि उसे तलाक नहीं लेना है तो वो कोर्ट में पेटिशन को वापस ले सकता है। अगर ऐसा किया जाता है तो कोर्ट उस पेटिशन पर कोई सुनवाई नहीं करता बल्कि पेटिशन को खारिज कर देता है। और अगर पति पत्नी छः महीने की बाद की तारीख पर उपस्थित होकर बताते हैं कि उनको तलाक ही लेना है तो दोनों के बयान करवाए जाकर सुनवाई की जाती है और कोर्ट तलाक की डिक्री जारी कर देता है। जिस तारीख को तलाक की डिक्री जारी की जाती है उस तारीख से दोनों पक्षकार आपस में पति पत्नी नहीं रह जाते। लेकिन इस पूरी प्रक्रिया में ये इम्पोर्टेंट है कि तलाक के लिए सुनवाई और डिसीजन तभी हो पाता है जब पति पत्नी दोनों कोर्ट में उपस्थित हों। अगर कोई भी पक्षकार उपस्थित नहीं हो तो तलाक की डिक्री जारी नहीं की जा सकती। दोस्तों, उम्मीद है आपसी सहमति से तलाक की प्रक्रिया को समझ पाए होंगे। इसके अलावा भी आपके कोई सवाल हैं या आप अपने किसी मामले में परामर्श के लिए मुझसे बात करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर ऊपर दिखाए गए नंबरों पर फ़ोन या WhatsApp करके कॉल बुक करवा सकते हैं। ऐसी ही उपयोगी लीगल जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।